सरकार में ओबीसी कितने लोग हैं, कितने पद पर कहाँ है, उसके हिसाब किताब करते रहते हैं। लेकिन मैं हैरान हूं, उनको इतना सबसे बड़ा ओबीसी नजर नहीं आता है। वो लोकतंत्र में उचित नहीं है। लोकतंत्र में पार्टी प, प, अनेक एक परिवार के दस लोग राजनीति में आए, कुछ बुरा नहीं है। हम तो चाहते हैं नौजवान लोग आए, हम भी चाहते हैं ये, ये इसकी चर्चा करिए। हमारे साथ आपके साथ मेरा विषय नहीं है। देश जो पा, पार्टी के सारे निर्णय परिवार के लोग ही करते हैं, वो परिवारवाद है। न राजनाथ जी की कोई पॉलिटिकल पार्टी है, न अमित शाह की कोई पॉलिटिकल पार्टी है।
संसद में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जाति और परिवारवाद पर बोल रहे थे। राहुल गांधी, सोनिया गांधी और देश के अंदर जो परिवारवाद की पार्टियां हैं उन पर सवाल उठा रहे थे। लालू प्रसाद यादव, समाजवादी पार्टी के नेता अखिलेश सिंह यादव उनको दिखाई पड़ रहे थे। लेकिन जब सवाल सदन के अंदर ही नरेंद्र मोदी से उठा कि आपके बगल में बैठे लोजपा और अकाली दल के नेताओं के लिए आप क्यों नहीं बोल रहे हैं, फिर मोदी की तो बोलती ही बंद हो गई। उन्होंने कहा कि मैं परिवारवाद का विरोधी थोड़े हूं, मैं तो चाहता हूं कि नए लोग ज्यादा से ज्यादा आए, ये हमारे और आपके बहस की बात नहीं है। बगल में अमित शाह और राजनाथ सिंह का जब नाम आया तो इन्होंने कहा कि इनके बेटे और ये लोग कोई राजनीतिक पार्टियां नहीं चलाते हैं जो इनके बेटे राजनीति में आ गए हैं। और परिवारवाद का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का ये नया जो फॉर्मूला है वो सुनकर विपक्ष के नेता जहां मुस्कुरा रहे थे, BJP चुप थी। सदन के अंदर यह वाक्य हुआ। कुछ दिन पहले जब बिहार में जाति आधारित गणना कराई गई थी, नीतीश कुमार विरोध में थे, तब यही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के चुनाव में घूम घूम कर कह रहे थे कि देश के अंदर जाति कोई फैक्टर ही नहीं है। इधर राहुल गांधी जाति को लेकर अभियान चला रहे हैं। राहुल अपनी यात्रा में कह रहे हैं कि देश के अंदर जो जातिगत आरक्षण है वो लागू होना चाहिए, जातिगत जनगणना होना चाहिए। प्रधानमंत्री कह रहे थे कि हम देश के अंदर महज चार जाति को मानते हैं, बाकी कोई जाति ही नहीं है। और उनके अनुसार जो जाति थी वो गरीबी थी, भुखमरी थी, और जो सामाजिक जो कुरीतियां हैं वो प्रधानमंत्री के लिए जाति थी। लेकिन कुछ महीनों में ही प्रधानमंत्री का बयान बदल गया। जब संसद में आते हैं तो वो कहते हैं कि कुछ लोग जाति की बात करते हैं, ओबीसी समाज की बात करते हैं, अरे सबसे बड़े ओबीसी इनको दिखाई नहीं देता। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने खुद के तरफ इशारा करते हुए कहा कि अरे भाई इतना बड़ा आपको ओबीसी नहीं दिखाई पड़ता है। फिर BJP के लोगों ने मेज थपथपाकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सराहना की। लेकिन ये लोग वही है जो कुछ दिन पहले तक प्रधानमंत्री के जाति पर सवाल उठाए जाने के बाद कह रहे थे कि देश के अंदर जाति की बात नहीं होनी चाहिए, लेकिन अब प्रधानमंत्री को लग रहा है कि ओबीसी समाज की चर्चा करनी चाहिए। संसद में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जाति पर भी फंसे और अब सीधे तौर पर परिवारवाद पर। और प्रधानमंत्री के इस कथन के बाद सोशल मीडिया पर ByeByeModi का हैशटैग चलाया जा रहा है। ट्रेंडिंग में है ByeByeModi और उस पर कहा जा रहा है कि मोदी जी आप जाते जाते भी क्या कुछ बोल गए। सोशल मीडिया पर सबसे ज्यादा जो ट्रेंडिंग है वो यही है, ByeByeModi. कहा जा रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दूसरे कार्यकाल का ये अंतिम सदन है, ये अंतिम बजट सत्र था जिसमें मोदी बोल रहे हैं। लेकिन प्रधानमंत्री मोदी जिस तरीके से देश के सामने सोनिया गांधी और कांग्रेस जो विपक्ष की भूमिका में है उसके सामने जो बातें रख रहे थे, उस पर उनके विरोधियों ने उनको खूब जो है तंज कसा है। सोशल मीडिया पर लगातार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर तरह तरह की बातें कही जा रही है। उनके पुराने पुराने बयान, उनके पुराने बयानों में जो वो जाति पर बोल रहे थे, परिवारवाद पर हमला कर रहे थे, वो तमाम बयानों को सामने लेकर लोग मीम्स बना रहे हैं।
आदरणीय अध्यक्ष जी, कांग्रेस के हमारे साथियों को आजकल इस पर बहुत चिंता जताते हैं कि सरकार में ओबीसी कितने लोग हैं, कितने पद पर कहाँ है, उसके हिसाब किताब करते रहते हैं। लेकिन मैं हैरान हूं, उनको इतना सबसे बड़ा ओबीसी नजर नहीं आता है। यहाँ आंखें बंद करके बैठ जाते हैं। हम किस परिवारवाद की चर्चा करते हैं? अगर किसी परिवार में अपने बलबूते पर जन समर्थन से एक से अधिक अनेक लोग अगर राजनीतिक क्षेत्र में भी प्रगति करते हैं, उसको हमने कभी परिवारवाद नहीं कहा है। हम परिवारवाद की चर्चा वो करते हैं जो पार्टी परिवार चलाता है, जो पार्टी परिवार के लोगों को प्राथमिकता देती है, जो पा-, पार्टी के सारे निर्णय परिवार के लोग ही करते हैं, वो परिवारवाद है। न राजनाथ जी की कोई पॉलिटिकल पार्टी है, न अमित शाह की कोई पॉलिटिकल पार्टी है। और इसलिए जहां एक परिवार को पार्टियां लिखी जाती हैं, वो लोकतंत्र में उचित नहीं है। लोकतंत्र में पार्टी प-, प-, अनेक एक परिवार के दस लोग राजनीति में आए, कुछ बुरा नहीं है। हम तो चाहते हैं नौजवान लोग आए, हम भी चाहते हैं ये, ये इसकी चर्चा करिए। हमारे साथ आपके साथ मेरा विषय नहीं है। देश के लोकतंत्र के लिए परिवारवादी राजनीति, पारिवारिक पार्टियों की राजनीति, ये हम सबकी चिंता का विषय होना चाहिए।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.